एक शाम राजा अकबर अपने प्रिय बीरबल के साथ अपने शाही बगीचे की सेर के लिए निकले। वह बगीचा बहुत ही शानदार था। चारों और हरियाली ही हरियाली थी और फूनों की भीनी-भीनी खुश्मु वातावन को और भी खूपसूरत बना रही थी। ऐसे में राजा को जाने क्या सूझा की उन्होंने बीरबल से कहा बीरबल। हमारा मन है कि इस हरे भरे बगीचे में हम हरे घोडे में बैठ कर घूमे। इसलिए मैं तुमें आदेश देता हूँ कि तुम साथ दिनों के अंदर हमारे लिए एक हरे घोडे का इंतजाम करो। वहीं अगर तुम इस आदेश को पूरा करने में अस्फल रहते हो तो तुम कभी भी मुझे अपनी शकल ना दिखाना। इस बात से राजा व बीरबल दोनों वाकिफ थे कि आज तक दुनिया में हरे रंग का घोडा नहीं हुआ है। फिर भी राजा चाहते थे कि बीरबल किसी बात में अपनी हार स्वीकार करें। किसी कारण उन्होंने बीरबल को ऐसा आदेश दिया। मगर बीरबल भी बहुत चालाक थे। वो भली भांती जानते थे कि राजा उनसे क्या चाहते हैं। इसलिए वो भी घोडा ढूंडने का बहाना बना कर साथ दिनों तक इधर उधर घूंते रहे। आठवे दिन बीरबल दरबार में राजा के सामने पहुँचे और बोले महाराज आपकी आग्या के अनुसार मैंने आपके लिए हरे घोडे का इंतिजाम कर लिया है। मगर उसके मालिक की दो शर्ते हैं। राजा ने उच्सुकता से दोनों शर्तों के बारे में पूछा। तब बीरबल ने जवाब दिया पहली शर्त यहा है कि उस हरे घोडे को लाने के लिए आपको स्वयम जाना होगा। राजा इस शर्त के लिए तैयार हो गए। फिर उन्होंने दूसरी शर्त के बारे में पूछा। तब बीरबल ने कहा घोडे के मालिक की दूसरी शर्त यहा है कि आपको घोडा लेने जाने के लिए सप्ता के सातों दिन के अलावा कोई और दिन चुनना होगा। यह सुन राजा हैरानी से बीरबल की ओर देखने लगे। तब बीरबल ने बड़ी सहचता से जवाब दिया महाराज। घोडे का मालिक कहता है कि हरे रंग के खास घोडे को लाने के लिए उसकी यहाँ खास शर्ते तो माननी ही होंगी। राजा अकबर बीरबल की यह चतुराई भरी बात सुनकर खुश हो गए और मान गए कि बीरबल से उसकी हार मनवाना वाकई में बहुत मुश्किल काम है। कहानी से सीख यह कहानी हमें यह सिखाती है कि सही सूजबूज और समझदारी के साथ नामुम्किन लगने वाले काम को भी आसानी से किया जा सकता है। दोस्तों उम्मीद करती हूँ आपको अकबर बीरबल की कहानी अच्छी लगी होगी। कृप्या कमेंट के माध्यम से अवश्य बताएं आपके किसी भी प्रश्न एवं सुझावों का स्वागत है। कृप्या शेयर करें।